नमस्कार मैं हूँ अर्जिता और आप देख रहे हैं इंडिया पबलिक खबर भारतिय जैवलिन थ्रो प्लेयर नीरत चोपड़ा ने इतिहास रज़ दिया है उन्होंने टोकियो ओलंपिक के जैवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीता है टोकियो ओलंपिक में देश को पहला गोल्ड मेडल दिलाने वाले नीरत चोपड़ा पर पूरे देश को गर्व है उन्होंने अपने शांदार प्रदर्शन से पूरे देश को ही नहीं बलकि पूरी दुनिया को रोमान्चित कर दिया उनका सर्वश्रे शुत्रो 87.5 आच मीटर रहा वही ओलंपिक की व्यक्तिगत स्परधा में भारत को 13 साल बाद दूसरा गोल्ड मिला ओलंपिक के इतिहास में अब तक भारत को कीवल 9 स्वन पदक ही मिले थे और अब नीरज ने 10 वा गोल्ड मेडल दिला दिया अभिनव बिंद्रा के बाद वो दूसरे भारतिये हैं जिन्होंने एकल इस परधा में स्वन पदक दिलाया है नीरत चोपडा भाला फेक इवेंट में इतिहास रशने के साथ ही एतलेटिक्स में मेडल जीतने वाले पहले भारतिये बन गए हैं बतादें कि नीरत चोपडा सेना में अधिकारी है और उन्होंने पहली बार उलंपिक खेलों में हिस्सा लिया विकिसान परिवार से आते हैं और उन्होंने अपनी कड़ी महनत और संगहर्ष की बल पर टोक्यो में भारत का तिरंगा सबसे उंचा किया नीरत चोपडा केवल 23 साल की आयू में इतिहास रजकर सभी युवाओं के लिए प्रेड़ना बन गए हैं नीरत चोपडा का जन 24 दिसंबर 1997 को हडियाना के खांदरा गाउ में हुआ था नीरत चोपडा गरीद किसान परिवार से आते हैं 11 साल की उम्र में ही नीरत मोटापे का शिकार हो गए थे उनका बढ़ता वजन देखकर घरवालों ने मोटापे को कम करने के लिए नीरत को खेल कूद का सहारा लेने की सलाह दी जिसके बाद वो वजन कंद करने के लिए पानी पस के शिवाजी स्टेडियम में जाने लगे एक आम भारतिय लड़के की तरह उनकी भी पहली पसंद क्रिकेट ही था लेकिन स्टेडियम में जावलिन थ्रो की प्राक्टिस करने वाले खिलाडियों को देखकर उनकी मन में आया कि मैं इसे और आगे और दूर तक फेक सकता हूँ यही से नीरत चोपडा की मन से क्रिकेट आउट हो गया और जावलिन थ्रो में एंट्री की एक आम भारतिय लड़के की तरहा उनकी भी पहली पसंद क्रिकेट ही था लेकिन स्टेडियम में जावलिन थ्रो की प्राक्टिस करने वाले खिलाडियों को देखकर उनके मन में आया कि मैं इसे और दूर तक फेक सकता हूँ यही से नीरत चोपडा के मन से क्रिकेट आउट हो गया और जावलिन थ्रो ने एंट्री की बता दें कि नीरत चोपडा अलग-अलग प्रतियोगिताओं में पदग जीते रहे हैं उन्होंने सबसे पहले 2012 में Athletics Championship में स्वयन पदग जीता था 2015 में चीन में हुई Asian Athletics Championship में नीरत चोपडा नौवे स्थान पर रहे थे लेकिन 2016 में ही उन्होंने कमाल कर दिया South Asian Games में अपना पहला अंतर राश्रिय गोल्ड मेडल जीतने के बार उन्होंने Asian Junior Championship में Silver Medal हासल किया नीरत चोपडा ने 2018 के Asian Games और Commonwealth Games में स्वयन पदग जीता था हालांकि 2018 के सीजन खत्म होने से पहले हुई IASF Diamond League में वो podium finish नहीं कर सके लेकिन अब नीरत चोपडा ने एक और एतिहासी कुपलब दी अपने नाम दर्ज कर ली है नीरश ने 13 साल बाद Tokyo Olympic में भारत को एकलोता स्वयन पदग दिलाया है कर दो झाल झाल इस खबर में फिलहाल इतना ही देश और दुनिया की बागी तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पब्लिक खबर के यूट्यूब चानल को वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें